प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
आज प्रभु ने इस तरह से जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। संपुष्ट परिवार विषय भाई रणजीत ने सजेस्ट किया था और वे जानते हैं कि जो लोग इन प्रोग्राम्स को सुनते हैं उनके लिए क्या-क्या विषय चाहिए, और इसलिए जैसा शास्त्री जी ने कहा विभिन्न प्रकार के टीचर्स आकर यहाँ क्लास विभिन्न विषयों पर लेते हैं। मुझे खुशी है कि भाई रणजीत ने मुझसे संपुष्ट परिवार पर क्लास लेने के लिए कहा। मुझे काफ़ी लोगों से फीडबैक मिलता है कि ये क्लास उनके लिए अनुग्रह का कारण है, और जैसा मैं हमेशा बताया करता हूँ, आम, किसी भी विषय पर आपको मार्ग निर्देशन चाहिए तो आप व्हाट्सएप के द्वारा मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर शास्त्री जगवीर कमेंट्स बॉक्स में पोस्ट कर देंगे, वहां से आप मेरा नंबर ले सकते हैं। सिर्फ एक अनुरोध है कि सीधे-सीधे फोन बुलाने या वीडियो बुलाने की कोशिश ना करें। आपको जो भी पूछना है वो आ, टेक्स्ट के रूप में या ऑडियो के रूप में मुझे डाल दें। जब मुझे समय मिलेगा तब मैं आपको जवाब दूंगा। इमीडिएट जवाब नहीं दे पाऊंगा, ये बात मैं आपको बता दूं। हाँ, आप लोगों ने मेरे लिए बहुत प्रार्थना की थी मेरी सर्जरी के लिए। इस महीने एक साल होने जा रहा है, एक साल पूरा बीत गया, प्रभु की दया हुई। अच्छा, डेबोरा आई है। हाँ, I am very very happy. ये निरीक्षणा की बहन है।
Yes, uncle, praise the Lord.
और तुम शायद अब सर्कल इंस्पेक्टर हो, क्या हो?
Circle inspector of police.
Okay.
Detective.
Okay, ये निरीक्षणा की बहन है। एक मसीही विश्वासी पुलिस में जाना ये एक बहुत कठिन बात है, क्योंकि पुलिस में जो व्यक्ति है उसके लिए वो जो गाना है पिक्चर का, मारा जाए या छोड़ दिया जाए, वो इनका हिसाब है। हमारे जो भाई बहन इस तरह से कार्य करते हैं उनको प्रार्थना में विशेष याद रखना जरूरी है।
ओके नहीं क्या फ्रेश
बहन देबोरा के लिए विशेष बहन को हाँ
रिटायर है।
जगवीर म्यूट कर दीजिए, जगवीर म्यूट कर दीजिए किसी का।
म्यूट करते हैं, एक मिनट, सबको म्यूट कर देते हैं, कर दिया। ओके, तो बहन आई हैं, उनके लिए भी विशेष सभी लोग।
गीता के लिए भी सारे के सारे गले ले आया।
हाँ, हाँ। कई बार अनजाने भी अनम्यूट हो जाता है, जो कि बीच बीच में कुछ लोगों का हो रहा है। भाई रंजीत को मैं फिर से धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने ये विषय एडवाइस किया, क्योंकि ये विषय जो लोग क्लास सुनते हैं और जो लोग यूट्यूब पर सुनते हैं, सभी लोगों से मुझे काफी फीडबैक मिलता है कि ये सीरीज उनके लिए उपयोगी है। और रंजीत, इस जून में हम अपने आ, परिचय और साथ साथ चलने के 28 साल कंप्लीट कर रहे हैं, लगभग 28 साल कंप्लीट कर रहे हैं। आ, मुझे उसके लिए भी मैं प्रभु का आभारी हूं। मैं लास्ट हफ्ते जो बोल रहा था उसको जरा कंप्लीट कर दूं। लास्ट हफ्ते मैंने आपको बताया था कि अनजाने लोग आपको audio call, video call, text वगैरह देंगे, उसमें फंस न जाएं। कल रात को, कल लास्ट हफ्ते मैंने क्लास लिया, कट किया और भाई रंजीत को एक लौंडिया का कॉल आया, उन्होंने अटेंड नहीं किया, दोबारा आया, तिबारा आया, चार या पांच बार आया, जिसका स्क्रीनशॉट उन्होंने मुझे भेजा। ये एक आम बात हो गई है हिंदुस्तान में, एक से एक सुंदर लड़कियों का चित्र प्रोफाइल में लगा दिया जाता है और भारतीय मर्द हमेशा ही स्त्री लंपट रहा है, चित्र देखते ही मर जाता है और वो बात करने लगता है, उसे ये नहीं मालूम कि ये कितना बड़ा जाल है, कितनी बड़ी साजिश है। मैंने पिछले हफ्ते आपको बताया था कि राजस्थान आ, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब आदि इलाके से लगभग डेढ़ हजार लोगों को पिछले दिनों गिरफ्तार किया, क्योंकि इन लोगों का सिर्फ एक काम है, लोगों को मोबाइल के द्वारा ट्रैप करके उनसे पैसे वसूल करना या उनकी इज्जत लूट लेना। भाइयों बहनों।
और मेरे प्रिय बच्चों जो प्रभु का वचन सुन रहे हैं, तुमको लगेगा कि एक अनजान व्यक्ति को तुम्हारा नंबर कैसे मिल गया है, इसलिए जरूर वो मुझे जानता होगा। ऐसी मूर्ख बातें मत सोचना। एक से लेकर छह करोड़ मोबाइल नंबर आजकल खरीदने के लिए सीडी पर या पेन ड्राइव पर बेचे जाते हैं। उनमें से किसी भी नंबर को लोग बुलाते हैं और बाद में उनका शिकार करते हैं। मैं कई लोगों को जानता हूँ, किसी भी अनजान व्यक्ति का फोन आता है तो बहुत चंचल हो जाते हैं। अरे मालूम नहीं कौन होगा, क्या होगा, कोई जरूरी बात होगी। अरे अनजान व्यक्ति तुमसे क्या जरूरी बात करेगा, तुम क्या भारत के प्राइम मिनिस्टर हो जो हर व्यक्ति तुमको बुला रहा है और जरूरी बात कर रहा है। लेकिन मनुष्य के मन में वो जो छिपी हुई वो जो एंजाइटी है, जिज्ञासा, उसका शोषण करके ये लोग तमाम तरह के क्राइम करते हैं। मैंने इसका उदाहरण भी आपको दिया था। पिछले दिनों एक व्यक्ति ने सीधे सीधे वीडियो कॉल किया, मैंने नहीं उठाया। बाद में उस व्यक्ति का पत्र आया कि मैं परसों आपसे हैदराबाद में मिला था। यकीन मानिए मैं जिंदगी में कभी हैदराबाद नहीं गया। तो जब मैंने उनको लिखा कि मैं हैदराबाद कभी नहीं गया, तो तुरंत उनका जवाब आया कि एक काम कीजिए, आप कौन हैं, क्या करते हैं, कहाँ रहते हैं, ये जानकारी भेज दीजिए। ये सब चोर, लुच्चे, लुटेरे, अपराधी लोग हैं जो सुबह से शाम तक सिर्फ एक काम करते हैं, मोबाइल कॉल करना, लोगों को फंसाना, अपने जाल में फंसाना और उसके बाद उन लोगों के द्वारा ड्रग्स की तस्करी करवाना, जुआ खिलवाना, पैसा लूटना और इस तरह के तमाम काम। तो भाई रंजीत भी इस बात के विटनेस हैं कि अब तो उनके ऊपर भी लड़कियाँ जाल डाल रही हैं। ये लड़कियाँ नहीं हैं, ये गैंग के सदस्य हैं, इसको याद रखें। और यदि यहाँ से जवाब कोई लड़की देती है तो नंबर उसको प्रिजर्व कर लेते हैं, अगली बार कॉल लड़के का आता है। इससे सावधान रहें। एक चीज और मैं आज सावधान करना चाहता हूँ, जो बच्चे सुन रहे हैं वे लोग भी ध्यान से सुने, माँ बाप भी ध्यान से सुने। आजकल इस तरह के पत्र बहुत आ रहे हैं व्हाट्सएप के द्वारा कि हम आपको नौकरी देंगे, कोई अनुभव नहीं चाहिए, दिन में एक घंटा काम कीजिए और एक हजार से लेकर दस हजार तक पैसा कमाइए। लोगों को लगता है कि बाप रे, कोई अनुभव नहीं चाहिए और घंटा भर, चौबीस घंटे में घंटा भर काम करो तो दस हजार रुपए।
वो ये भूल जाते हैं कि दुनिया में फ्री फंड में बांटने के लिए पैसा किसी के पास नहीं है और इसके पीछे जरूर कोई चाल है। ये लोग क्या करते हैं ये भी मैं आपको बता दूँ, जिससे जिज्ञासा के कारण आप उसमें फंस न जाएँ। ये लोग क्या करते हैं कि यदि आप जवाब दें कि हाँ काम क्या है, तो कहते हैं कि काम बहुत आसान है, हम आपको YouTube पर तीन वीडियो देंगे, उन तीन वीडियो पर जाकर लाइक क्लिक करना है और लाइक क्लिक करने के बाद उसके एक स्क्रीनशॉट हमको भेज दीजिए, हर क्लिक के लिए हम आपको पचास रुपया देंगे। देते हैं ये लोग, देते हैं। आप जाके वीडियो पर क्लिक करेंगे, उसका स्क्रीनशॉट भेज देंगे तो ये लोग डेढ़ सौ रुपया आपको भेज देंगे। लेकिन वो डेढ़ सौ रुपया चूहेदानी का दरवाजा है। ये बात आप अच्छी तरह से समझ लें। पिछले दिनों आसाम से एक व्यक्ति ने मुझे लिखा कि इस तरह से डेढ़ सौ रुपए के चक्कर में एक क्लिक, यूट्यूब पर जाकर एक क्लिक करो और पचास रुपया दे देते हैं। तो लोग सोचते हैं कि बाप रे, एक दिन में तो मैं कम से कम सौ पर क्लिक कर सकता हूँ और सौ गुना पचास, पांच हजार हो गया, दो सौ पे क्लिक किया दस हजार, महीने भर में दस हजार नहीं मिलते, एक दिन में दस हजार फ्री फंड में मिल रहा है। हाँ, मुझे ऑलरेडी संदेश मिल गया है कि इस तरह का संदेश लोगों के पास आ रहे हैं। सावधान रहें, ये बहुत बड़ा धोखा है, बहुत बड़ा धोखा। और ये चूहेदानी का दरवाजा है जिसमें से आप एक बार घुस गए तो उसके बाद बचना मुश्किल है। ये लोग क्या करते हैं, पहले तो आपको तीन यूट्यूब के तीन वीडियोस देंगे, आप क्लिक करेंगे तुरंत डेढ़ सौ रुपए आपके अकाउंट में आ जाएगा। फ्री फंड में डेढ़ सौ रुपया, एकदम से लोगों के मन में लालच आ जाता है। उसके बाद अगला पत्र आता है, आ, अगला टास्क फलाना है, उसके लिए आप पांच सौ रुपया जमा करवाइए। तो लोगों को लगता है डेढ़ सौ रुपए फ्री फंड में दे दिए, पांच सौ रुपये जमा करवाने में क्या नुकसान है, तुरंत पांच सौ रुपया जमा कर देते हैं। घंटे भर के बाद वो लोग सात सौ रुपया वापस कर देते हैं। उसके बाद अगला पत्र आता है कि दो टास्क हो गए, तीसरा टास्क आपको पांच सौ के सात सौ मिल गए, अगला जो है एक हजार जमा करना है, एक हजार, पांच हजार, दस हजार आप चुन लीजिए। तो लोग ट्रायल के लिए एक हजार जमा कर देते हैं।
घंटे भर के बाद जो है चौदह सौ रुपये मिल जाते हैं। तो कुल मिला के आपने तीन टास्क किए और आपको चार सौ रुपये फ्री फंड के मिल गए। बस इसके साथ आदमी का लालच सर उठाता है। अगला फिर से शायद वो इसी तरह से यूट्यूब पे क्लिक करवा दें, डेढ़ सौ रुपये भेज दें, तो आपको अब कितने पैसे मिल गए? चार सौ, नौ सौ के करीब रुपए मिल गए। अगले दिन अगला टास्क शुरू होता है, आप तीन पे क्लिक करते हैं, उसके बाद वो कहते हैं कि ये पैसा रिलीज करने के पहले इन्वेस्टमेंट कीजिए। तीसरे दिन आते आते इन्वेस्टमेंट पच्चीस हजार, पचास हजार, वो हर आसामी को अच्छी तरह से देख लेते हैं। पिछले दिनों आसाम से मुझे एक व्यक्ति ने लिखा कि दो लाख पिचहत्तर हजार रुपए मैंने इन्वेस्ट कर दिए, अब उन लोगों ने मेरा नंबर ब्लॉक कर दिया है और मुझसे किसी भी तरह का संपर्क नहीं करते, मेरी मदद कीजिए। पौने तीन लाख रुपए मेरे लुट गए, जिसमें दो लाख रुपए मैंने उधार लिए थे। ये मनुष्य के लालच पर मैनिपुलेट करके ये लोग आज हिंदुस्तान में लाखों लोगों को लूट रहे हैं और ये हर दिन हो रहा है। और यहाँ एक चीज और बता दूँ कि जो कुछ ये लोग करते हैं, आपसे संपर्क करते हैं व्हाट्सएप के द्वारा, और व्हाट्सएप के संपर्क करने के बाद ये आपसे कहते हैं कि आगे जो काम धंधा होगा वो टेलीग्राम पर होगा। टेलीग्राम भी व्हाट्सएप के समान ही एक ग्रुप है। अंतर यह है कि व्हाट्सएप पर आपका नंबर स्पष्टतया दिखता है, टेलीग्राम में आप अपना नंबर छुपा सकते हैं, और इसलिए वो जो अति सुंदरी परी जैसी कन्या व्हाट्सएप पर आपसे चैट कर रही है, आपको उसका नंबर नहीं मिल सकता है, आप उसको ट्रेस नहीं कर सकते, और इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो जो चित्र लगा रखा है वो चित्र उसी कन्या का है। जरा सोचिए, उन लोगों ने कितना दिया? उन लोगों ने सात सौ रुपए दिए। कितना लूट ले गए? पौने तीन लाख रुपया। पुलिस के पास इस तरह के कई केस पहुँचते हैं, लेकिन ऐसा अनुमान है कि पचास सौ लोगों में एक ही व्यक्ति है जो पुलिस के पास रिपोर्ट करने जाता है, बाकी लोग मन महसूस कर रह जाते हैं कि बस लुट गए, सरेआम लुट गए। तो इसलिए मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, इंटरनेट पर काम करने के लिए प्रति घंटा हजार से दस हजार रुपया जो भी एडवर्टाइजमेंट आता है उसके चक्कर में ना फंसे, वो आपको लूट कर कंगाल कर देंगे। दूसरी बात, इंटरनेट पर अज्ञात व्यक्ति किसी भी तरह से कॉल करता है उसको अटेंड ना करें। यदि व्यक्ति जरूरतमंद होगा तो वो आपको मैसेज भेजेगा, या आप चाहें तो एक मैसेज भेज दीजिए, लेकिन मैसेज को बहुत ही ध्यान से पढ़ें। ये याद रखें कि जो अज्ञात कॉल आते हैं, दस में से नौ या इवन उससे अधिक असली नहीं होते हैं, ये लुटेरों के कॉल होते हैं, ये बात याद रखें। कल मुझे एक पत्र आया, मेरे अति प्रिय भाई आप कैसे हैं? उम्मीद है कि आप कुशल और मंगल हैं और अपने आ, कार्यों में लगे हुए हैं। मैं आपके लिए हर दिन प्रार्थना करता हूं। बाप रे बाप, ये बंदा मेरे लिए रोज प्रार्थना करता है और मेरे परिवार के लिए भी। उसके बाद अगला वाक्य है, मैं आपसे संपर्क, फोन पर संपर्क करने की कोशिश कर रहा था। कर रहा था तो संपर्क क्यों नहीं हो पाया भैया? मैं तो ऐसे इलाके में रहता हूं जहां सिग्नल की कोई परेशानी नहीं है। और मोबाइल की विशेषता यह है कि यदि कोई संपर्क करने की कोशिश करता है और सिग्नल नहीं है, तो जब सिग्नल हो जाता है उस समय मोबाइल आपको, मोबाइल कंपनी नोटिस भेज देती है कि फलाने व्यक्ति आपसे संपर्क करने की कोशिश कर रहा था। तो ये बंदा कई बार मुझसे संपर्क करने की कोशिश कर रहा था। हमारे पास का जो मोबाइल टावर है, मैं यहाँ जहां बैठा हूं खिड़की खोलता हूं तो मुझे दिखता है, इतने पास है, और इसलिए मुझे इतने क्लियरली मैसेज मिल जाता है। और यदि कोई व्हाट्सएप के द्वारा बुलाता है तो व्हाट्सएप के द्वारा जो कॉल है वो तो मेरे इंटरनेट लाइन के थ्रू आता है, जो इतना अधिक ब्रॉडबैंड है कि आप सोच नहीं सकते। मोबाइल का जो ब्रॉडबैंड है उसकी तुलना में लगभग सौ गुना ज्यादा ब्रॉडबैंड है मेरे इंटरनेट पे। और वो कह रहा है कि उसने कई बार फोन पर कोशिश की और नहीं मिल पाया। हम में से ज्यादातर लोग इतने मूर्ख।
इतने लापरवाह, और अक्सर मैं जो शब्द यूज करता हूं उसमें कोई गलती नहीं, हम इतने उल्लू के पट्टे हैं कि देखकर भी हमको दिखता नहीं है, सुनकर भी हम नहीं सुनते, और चोट खाने के बावजूद जो है हमारी आंख नहीं खुलती। उसका अगला स्टेटमेंट है, फलाने नंबर पर मुझे बुलाएं। वो भी कब? तुरंत तुम ये ईमेल मिलते ही मुझे बुलाएं। मैं आपसे एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करना चाहता हूं। मेरे प्रिय भाई और बहनों, दुनिया भेड़ियों से भरी हुई है और ये भेड़िए साइकोलॉजी के एक से एक विद्यार्थी हैं। ये जानते हैं कि लोग किस तरह से सोचते हैं, ये जानते हैं कि लोग बहुत जल्दी भरोसा कर लेते हैं। इस तरह से कांटेक्ट करने के बाद धीरे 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 ये लोग जो है अपना जाल बिछाते हैं। मैं जानता हूं, कल पिछले हफ्ते हमने एक उदाहरण दिया था, भाई रंजीत ने अपने जान पहचान के एक भाई के बारे में बताया था कि व्हाट्सएप के द्वारा चैट करने के बाद वो एक लड़की के केस में फंस गए और एक लाख रुपया देकर पिंड छुड़ाना पड़ा। मुझे नहीं मालूम पिंड पूरी तरह से छूट पाएगा छूट पाएगा या नहीं, क्योंकि ये सारे काम बड़े-बड़े गैंग्स हैं जो करते हैं। दस से लेकर पचास-पचास लोगों के गैंग्स हैं। मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में, पंजाब में कई गांव के गांव हैं जहां पर लोग इस तरह से साइबर क्राइम में लगे हुए हैं। तो पिछले हफ्ते मैं जो कह रहा था उसका आ, उसको यहाँ पर मैं कंप्लीट इसके साथ कर रहा हूं। माँ बाप इसमें ना फंसे, मेरे प्रिय बच्चों इन चीजों में मत फंसना। हर दिन दुनिया और अधिक दुष्ट होती जा रही है। आज के हमारे अध्ययन के लिए नीति वचन के पहले अध्याय को खोल लें। जैसा भाई रंजीत ने कहा था, आ, बाइबल आपके सामने आपने रख लिया होगा, मुझे उम्मीद है। डायरी रख ली होगी, मुझे उम्मीद है। और जो रेफरेंस दे रहा हूं वे आप नोट कर रहे होंगे, ऐसी उम्मीद है। नीति वचन तो हर माँ बाप की जिम्मेदारी है कि वे अपने बच्चों को प्रोत्साहन दें कि नीति वचन में से एक दिन एक अध्याय जरूर पढ़ें। नीति वचन में तीस अध्याय हैं। एक महीने में एक बार यदि आपका बच्चा उसे पढ़ लेता है तो दो तीन साल में वो अपने विश्वास में और व्यावहारिक जीवन में इतना संपुष्ट हो जाएगा कि उस पर जाल डालना आसान नहीं होगा।
नीतिवचन पहले अध्याय के दसवें पद में हम देखते हैं, हे मेरे पुत्र, यदि पापी लोग तुझे फुसलाएँ तो उनकी बात ना मानना। आप कहेंगे कि आ, ये तो गैर विश्वासियों के बारे में होगा, क्योंकि पापी लोग, सभी भाइयों बहनों को ये मालूम होना चाहिए कि चाहे विश्वासी हो अविश्वासी हो, सभी पापी हैं, सभी पापी हैं। और इसलिए जब पापी लोग तुझे फुसलाए, जब प्रभु का वचन कहता है, तो ये ना सोचें कि सिर्फ अनबिलीवर्स पापी हैं, सभी पापी हैं। दूसरी बात, भजन पहले अध्याय में हमने जो मैंने बार बार आपके सामने सुनाया था, क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता, जो पापियों की मंडली में नहीं बैठता। ये किसके लिए? विश्वासियों के लिए कहा जा रहा है। और ऐसे बहुत सारे विश्वासी हैं जो दफ्तर के कारण, अनावश्यक दोस्ती के कारण, अनावश्यक शौक पालने के कारण पापियों की मंडली में बैठते हैं। आप कहेंगे कि ब्रदर यदि ऐसा है तो बैंक में नहीं जा सकते, वहाँ सभी अविश्वासी हैं। यहाँ यह नहीं लिखा कि अविश्वासियों की मंडली में नहीं बैठना, आपके ऑफिस में अविश्वासी उनके साथ बैठना हो गया। जो पापियों की मंडली में नहीं बैठता, पापियों की मंडली में नहीं बैठने का मतलब है इवन संसार के लोगों के बीच में कुछ लोग हैं जिनका झुकाव पाप और अधर्म की तरफ बहुत अधिक है। ऐसे लोगों की मंडली में नहीं बैठना। यदि पापियों की मंडली में बैठ गए, आप पूछेंगे कि हम तो पाप नहीं कर रहे, बिल्कुल नहीं कर रहे, लेकिन यदि पापियों की मंडली में बैठ गए तो दसवें पद में जो लिखा है वही होगा, मेरे पुत्र यदि पापी लोग तुझे फुसलाए तो उनकी मंडली में बैठोगे, कुछ दिन में जान पहचान हो जाएगी, कुछ दिन में दोस्ती हो जाएगी, और कुछ दिन के बाद वो फुसलाने लगेंगे। हो सकता है बहनें कहें कि भाई ये तो आ, पुत्रों से कहा गया है। बच्चियाँ भी हो सकता है कहें कि हाँ शास्त्री अंकल तो हमारे भैया के बारे में बोल रहे हैं। ऐसा नहीं है। प्रभु के वचन में जो पद हैं, जो सामान्य पद हैं, ये पुरुष स्त्रियाँ दोनों पर लागू होती हैं, लेकिन सामान्यतया बातचीत की भाषा में पुल्लिंग में कहा जाता है। उसका मतलब ये नहीं है कि ये स्त्रियों के लिए लागू नहीं है, और उसका मतलब ये नहीं है कि स्त्रियों के बीच में पापियों की मंडली नहीं होती है। सब जगह ये लोग होते हैं, और यदि हम उनकी मंडली में बैठेंगे तो कुछ समय के बाद वे हमको फुसलाने की कोशिश करेंगे।
आप कहेंगे कि पापियों की मंडली में जब तक फंस नहीं जाते तब तक पता कैसे चलेगा कि ये पापियों की मंडली है? बिल्कुल सही है, लेकिन जब एक बार पता चल जाए तो दोबारा वापस जाने में क्या अकलमंदी है? यदि आपको लगा कि तवा ठंडा है या सॉसपैन ठंडा है और आपने एकदम से उसे पकड़ने की कोशिश की, हाथ जल गया, तो वो वाकई में गर्म है क्या ये जानने के लिए, या हाथ जलेगा क्या ये जानने के लिए आप दोबारा पकड़ेंगे क्या? नहीं। उसी तरह से बाई चांस यदि आपको पता चला कि आप जिन लोगों के बीच में बैठे हैं ये इनके जीवन के प्रति इनका नजरिया सही नहीं है, पाप से भरा हुआ है, तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आइंदा उस मंडली में नहीं बैठे। यदि पापी लोग तुझे फुसलाएं तो उनकी बात ना मानना। यहां फुसलाए शब्द का श-, उपयोग क्यों किया गया है, ये एक विशेष बात है जो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं। यदि कोई पापी आपसे कहे तो हो सकता है आप तुरंत उसको रिजेक्ट कर दें। मान के चलिए कि आ, आप एक ऐसी जगह फंस गए हैं जहां पर सब लोग मद्यपान कर रहे हैं, और यदि उसमें से कोई व्यक्ति आके कहता है कि पियो ना, तो हो सकता है एकदम से आप मना कर दें। और इसलिए सीधे सीधे आके पियो ना या क्यों नहीं पीते बोलने के बदले वो लोग आपसे कुछ और तरीके से बोलेंगे, अरे यार सब चलता है, आजकल सब पीते हैं। दोनों में बहुत फर्क है। आकर यदि सीधे आपसे कहें कि पियो ना, तो आप रिएक्ट करेंगे, प्रतिक्रिया दिखाएंगे। लेकिन वो आपसे सीधे सीधे बोलने के बदले यदि कहें कि अरे यार सब लोग करते हैं, आजकल सब पीते हैं, थोड़ा बहुत तो चलता है, इससे कोई नुकसान थोड़ी है, यह है फुसलाना। और प्रभु का वचन स्पष्टतया बोलता है। प्रभु के वचन में हम देखते हैं कि पापी लोग आकर सीधे सीधे आपको पाप के लिए न्योता नहीं देते हैं, वो आपको फुसलाते हैं। और ये जो शब्द है फुसलाना, इसके बारे में चार कुछ बातें जानना जरूरी है। मान के चलिए कल को कोई व्यक्ति आपको एक व्हाट्सएप संदेश देता है।
मैं आपका मित्र बनना चाहता हूँ। आपको लगता है कि अरे बाप रे, कैसा अकेला व्यक्ति है, आप उसको जवाब दे देते हैं। इसके साथ साथ वो फुसलाना शुरू होता है। अलग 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 लोगों को अलग अलग तरीके से फुसलाया जाता है। पिछले दिनों मेरी नज़र में एक केस आया था, एक अच्छे सभ्य परिवार की लड़की को उसके पड़ोस में रहने रहने वाले एक ऐसे परिवार के लड़के ने प्रेम के जाल में फंसा लिया जिस लड़के के पास पहनने के लिए कपड़े नहीं है, खाना नहीं है। इस लड़की को इतना तो समझ में आना चाहिए था कि उस लड़के की हैसियत और मेरी हैसियत में बहुत फर्क है और इसलिए मैं उससे प्रेम करूँगी, उससे शादी करके कभी खुश नहीं रहूँगी। पहली बात, मेरा परिवार कभी अनुमति नहीं देगा। दूसरी बात, उससे शादी करके कभी खुश नहीं रहूँगी। तीसरी बात, मैं मसीही हूँ, वो गैर मसीही है। जब चर्चा आगे चली तो पता चला कि ये लड़की रोज सुबह साइकिल की प्रैक्टिस के लिए घर के पास वाले मैदान में जाती थी। इस लड़के ने देखा, एक दिन आकर उसने थोड़ी सी मदद की। उसके बाद उसने कहा कि मैं जीवन में बहुत लोनली हूँ, अकेला हूँ, अकेलेपन से ग्रसित हूँ, मेरा कोई दोस्त नहीं है। ये एक मसीही लड़की है, born अगेन है। उसके मन में एकदम से अनुकंपा आ गई कि बाप रे, ये बड़ा अकेला है। उसने उससे बातचीत शुरू की। कुछ दिन के बाद बातचीत जो है स्नेह में बदल गया, स्नेह प्रेम में बदल गया। फाइनली जब घर वालों ने पकड़ा तो घर वालों ने कहा कि एक काम करो, तुम मुझसे प्रेम करती हो, ठीक है, उसको बुलाए लेते हैं। उसको बुलाए, उससे कहा कि तू इससे प्रेम करता है, ठीक है, ले जाओ लड़की को, इमीडिएटली यहाँ से ले जाओ, शादी कर लो, जो तुम्हारी इच्छा है कर लो, घर वालों का आइंदा इससे कोई संबंध नहीं रहेगा। लड़के के को मानो सांप सूख गया। क्यों? उसने इतने बड़े परिवार की लौंडिया पर जो जाल डाला था, मैं लोनली हूँ, वो हूँ, ये हूँ, वो जाल इसलिए डाला था कि इतने बड़े परिवार को वो लूट सके। उस परिवार का दामाद बन जाएगा तो उस परिवार से जो प्रॉपर्टी है वो मिल जाएगी। दो बच्चे हैं, दोनों में आधा आधा बटेगा।
जब उसने कहा कि नहीं, मैं नहीं ले जा सकता, तो ये बच्ची जो है उसने कहा कि अच्छा, तुम अभी तक जो है प्रेम का दिखावा कर रहे थे क्या? उसने जवाब भी नहीं दिया, वो वहाँ से चला गया। प्रभु की दया से वो बच्ची बच गई। लेकिन मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि ऐसे बहुत सारे लड़के भी हैं। मैंने अभी एक लड़की के बारे में बोला क्योंकि ये केस मेरे पास आया था। लड़कियाँ भी हैं, लड़के भी हैं जो इस तरह से फंस जाते हैं। उसके बाद फिर उसमें से निकलना बहुत मुश्किल होता है। ये चूहेदान के समान है जो एक तरफा होता है। आप पूछेंगे कि बच्चे क्यों और सावधान नहीं रहते? बच्चे इसलिए सावधान नहीं रहते कि माँ बाप बच्चों को जिस तरह से शिक्षा देनी चाहिए उस तरह से शिक्षा नहीं देते हैं। प्रभु का वचन बार बार याद दिलाता है कि हमें अपने बच्चों को शिक्षा देनी है, ट्रेन करना है। पहले नीति वचन के पहले अध्याय के आठवें पद में लिखा है, हे मेरे पुत्र, अपने पिता की शिक्षा पर कान लगा, अपनी माता की शिक्षा को ना तज। हम में से कितने पिता हैं और कितने माँ हैं, माएँ हैं जो बच्चों को जो कुछ समझना चाहिए ए बी सी डी से लेकर हर चीज समझाते हैं। समझाने के बावजूद कई बच्चे बर्बाद हो जाते हैं, लेकिन समझाए नहीं तो शत प्रतिशत बर्बाद हो जाते हैं। आज जो भाई लोग, जो पिता लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मैं पिछले कई हफ्तों से जो आपको बता रहा हूँ, आप उस तरह से अपने बेटे से या बेटी से व्यवहार करते हैं क्या? जितनी माएँ हैं मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, इस तरह से आप अपने बेटे या बेटी से व्यवहार करते हैं क्या? आप कहेंगे कि ब्रदर आपको नहीं मालूम, बच्चों के साथ इस तरह से व्यवहार करना बहुत मुश्किल है। मैंने भी दो बच्चे पाले हैं, मैं आ, इन बातों को फर्स्ट हैंड जानता हूँ। मैं परफेक्ट नहीं हूँ, मैं कोई परफेक्ट व्यक्ति नहीं, ना तो मैं परफेक्ट विश्वासी हूँ, ना परफेक्ट पिता हूँ, ना ही मेरे बच्चे परफेक्ट हैं। लेकिन मैं आपको जो बता रहा हूँ, मैंने इसका अपने जीवन में पालन किया है। मेरा बेटा अभी दो हफ्ते पहले चालीस क्रॉस कर गया, मेडिकल डॉक्टर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में काफी आगे काम कर रहा है, लेकिन आज भी उसको जीवन में कोई मुख्य निर्णय लेना होता है, मुझसे पूछता है। चालीस साल का हो गया है, मेडिकल डॉक्टर है, ये भी मैं बता दूँ।
पिछले दिनों उसे एक नौकरी का ऑफर आया। चालीस साल की उम्र का कोई लड़का कौन अपने बाप से पूछता है? उसने मुझसे पूछा, मैंने उसको एडवाइस किया कि ये नौकरी जो है अभी जो तुम, तुमको तनख्वाह मिल रही है उससे दुगना ये प्रॉमिस कर रहे हैं, लेकिन ये नौकरी एक मरीचिका है, तुम इंटरव्यू दे आओ और फलाने फलाने प्रश्न और पूछ लेना। उसने बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसा ही किया और इंटरव्यू के बाद जो है उसको ये बात समझ में आ गई कि ये मरीचिका है। यदि 40 साल का लड़का अपने बाप से पूछता है तो उसका मतलब यह है कि उसको बचपन से पूछने की आदत है। आदत इसलिए कि वो आदत डाली गई है। मेरी बेटी वो भी शादीशुदा है, एक बच्ची की माँ है, अड़तीस साल की है। वो भी कोई भी कोई भी जीवन की गंभीर बात होती है मुझसे जरूर एडवाइस पूछती है। एडवाइस पूछने के लिए रास्ता मैंने खोला है। बचपन से उनको हर चीज के ऊपर खुलकर बातचीत के लिए जो शब्द भंडार चाहिए वो दिया। हर विषय पर मैं खून खुल के उनको टीचिंग देता था। वे जिस विषय पर भी पूछते थे भरसक जवाब देता था। और कई बार बच्चे जो प्रश्न पूछते हैं वो प्रश्न ऐसे होते हैं कि आ, हो सकता है आपको एकदम से लज्जित कर दें, लेकिन इसके बावजूद मैंने भरसक जवाब दिया। आज रिजल्ट यह है कि दोनों अपने अपने जीवन में सेटल हो चुके हैं, लेकिन आज भी मुझसे एडवाइस पूछते हैं। इसलिए नहीं कि मैं एक परफेक्ट पिता हूं, मेरी जो भी कमजोरियां मेरे बच्चे जानते हैं। इसलिए नहीं कि वे परफेक्ट बच्चे हैं, उनकी जो भी कमजोरियां मैं जानता हूं। इसलिए पूछते हैं कि <coughs> सॉरी, उनको पूछने की ट्रेनिंग दी गई है। आप भी जितने भाई बहन प्रभु का वचन सुन रहे हैं, मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं, बच्चों को दोष देके हम बड़े आराम से बच सकते हैं, मनुष्य के सामने बच सकते हैं, परमेश्वर के सामने नहीं बच सकते। और इसलिए यदि आपका बच्चा या आपकी बच्ची गलत दिशा में जा रहा है, चेत जाइए कि आपसे गलती कहाँ हुई है। कुछ बच्चे सही शिक्षा देने के बावजूद भी गलत रास्ते पर जाते हैं, उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अधिकतर बच्चे जो गलत दिशा में जाते हैं वो इसलिए कि उनको शिक्षा दी ही नहीं गई है, सही शिक्षा नहीं दी गई है। माँ बाप के साथ उनका कोई कम्युनिकेशन नहीं है। आके यदि वो बताएँ कि मेरे साथ फलानी मुसीबत हुई है, तो उसके साथ जो मुसीबत हुई है उससे सौ गुना ज्यादा हम उससे क्रोधित होते हैं।
तो बच्चे को चाहिए सिंपैथी, तसल्ली, और आप क्या कर रहे हैं? उसकी नाक में दम कर रहे हैं। ऐसे एक संसार में हमारे बच्चे यदि पापी लोग उनको फुसलाते हैं तो फंस जाते हैं, उनकी बातों में फंस जाते हैं और उनकी बातें मान लेते हैं। और जैसा मैंने कहा, दुनिया डायरेक्टली काम नहीं करती है, दुनिया बहुत इनडायरेक्टली काम करती है, फुसलाती है। यह नहीं कहती कि क्यों नहीं पीते हमारे साथ, नहीं, पहले काफी भूमिका बांधी जाती है, हर कोई पीता है, और सोशल ड्रिंकिंग, समाज में एक साथ बैठ के पीते हैं, ये कोई, ये कोई नशा थोड़ी है, नशा थोड़ी कर रहे हैं। मसीही जगत में भी मैंने इस तरह से लोगों को फुसलाने की बातें सुनी हैं। कई बार जब मैं इन विषयों के ऊपर स्पेशल मीटिंग्स वगैरह में जब मुझे इनविटेशन मिलता है, संदेश देता हूँ, तो इंडिया में भी और इंडिया के बाहर भी ये विषय खत्म करके जब मैं नीचे आता हूँ, स्टेज से नीचे आता हूँ, कई बार बड़े वरिष्ठ सीनियर भाई लोग आके कहते हैं कि ब्रदर, इस तरह से एकदम से हर चीज की वर्जना, वर्जना का मतलब है वर्जित करना, इस तरह से हर चीज की वर्जना अच्छी बात नहीं है। हम में से हर व्यक्ति को हर चीज का स्वाद देखना चाहिए। मुझे अभी भी याद है जब मैंने, आ, इस विषय पर मुझे विषय, वो विषय मुझे आयोजकों ने दिया था, और आयोजकों ने जब विषय दिया तो उसके ऊपर मैंने बहुत स्ट्रॉन्ग संदेश दिया। संदेश के तुरंत बाद एक भाई दौड़ते हुए मेरे पास आए, वो बोले कि नहीं ब्रदर, आपने जो कहा वो गलत है, आ, हमें जीवन में हर तरह के पाप का थोड़ा बहुत सेवन कर लेना चाहिए। जरा ध्यान दें, एक वरिष्ठ भाई जिनके दो तीन चार बच्चे होंगे, मुझसे कह रहे हैं बेशर्मी के साथ कि हमें हर चीज का थोड़ा बहुत टेस्ट करना चाहिए, थोड़ा बहुत मद्यपान करना चाहिए, थोड़ा बहुत, आम, घूस लेके देखना चाहिए, थोड़ा बहुत झूठ बोलना चाहिए, और थोड़ा बहुत यदि स्त्री लंपट हो जाए तो उसमें कोई बुरा नहीं है। कैसी अनहोनी बातें, एक ब्रदरन, सीनियर ब्रदरन भाई मैंने आयोजकों से जब कहा कि उस भाई ने, आयोजकों ने देख लिया था कि वो भाई मुझसे बात कर रहे हैं और उनको मालूम था कि वो क्या कह रहे होंगे। बाद में आयोजकों से जब मैंने ये बात कही तो उन्होंने कहा कि हम देख रहे थे कि वो आपसे बात कर रहे हैं और हमें मालूम है कि वो आपसे क्या कह रहे थे। और उन्होंने कहा कि इस भाई के कारण मंडली में सभी त्रस्त हैं, क्योंकि भाई जा जाकर हर परिवार में माँ बाप बच्चों सबको फुसलाते हैं कि पाप से एकदम से दूर रहने की जरूरत नहीं, थोड़ा बहुत टेस्ट करके देखो। जब तक टेस्ट नहीं करोगे तब तक तुमको पता कैसे चलेगा कि ये गलत है, बुरा है, पाप है। अब यहां पर एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं, ये अपने आप में एक बहुत अच्छा आर्ग्यूमेंट है। भाई, जब तक गलत काम को तुम करोगे नहीं तब तक तुमको कैसे पता चलेगा कि वो गलत है, बुरा है, खराब है। एक बात बताइए, जो व्यक्ति इस तरह से आर्ग्यूमेंट करता है उस व्यक्ति के सामने आप यदि पोटेशियम साइनाइड की एक बोतल रख दें, दुनिया में सबसे ज्यादा जहरीली वस्तुओं में से एक है पोटेशियम साइनाइड। आप उसके सामने पोटेशियम साइनाइड की एक बोतल रख दें और उससे कहें कि इसको जरा टेस्ट करके देखिए कि ये जहर है क्या नहीं, या या वाकई में पोटेशियम साइनाइड जहर है या नहीं, वो टेस्ट करेगा क्या? नहीं करेगा। तो वो कहता है कि बिना स्वाद देखे पता कैसे चलेगा, लेकिन उसके सामने स्वाद देखने के लिए आप मारक वस्तु रख रहे हैं, वो टेस्ट नहीं कर रहा। अपने स्वयं के सिद्धांत के अनुसार वो जीता है क्या? नहीं। अपने स्वयं के सिद्धांत का वो पालन कर रहा है क्या? नहीं। वो पोटेशियम साइनाइड को हाथ नहीं लगाएगा इसलिए कि वो मरना नहीं चाहता, लेकिन बाकी चीजों के बारे में वो आपको उपदेश दे रहा है, आपके बच्चों को उपदेश दे रहा है, क्योंकि वो आप स्वयं पाप में लिप्त है। और मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, ये बात मैं विशेष याद देना, याद दिलाना चाहता हूं कि धार्मिकता की तुलना में पाप का स्वाद बहुत अधिक होता है। धार्मिकता की तुलना में पाप का स्वाद बहुत ही अधिक होता है। आप पूछेंगे कि कुछ विस्तार देंगे? जी हाँ। एक आदमी जो दफ्तर में काम करता है, मान के चलिए कि उसको तनख्वाह मिलती है, महीने भर काम करने के बाद तनख्वाह मिलती है पच्चीस हजार रुपए, लेकिन यदि उस दफ्तर में घूस लेने का स्कोप हो और सुबह से शाम तक वो घूस ले लेता है तो कितने हजार रुपया वो कमा लेता है, कितने हजार। तो नेचुरल है, महीने भर दफ्तर की गुलामी करने के बाद मिलते हैं बीस हजार, और यहाँ एक दिन में घूस से आपको हजारों मिल रहे हैं, और महीने भर में तो आपकी तनख्वाह के दुगने चौगुने पैसे आपको मिल रहे हैं। तो जो गलत काम है, यदि कोई कहता है कि गलत करके तो देखो, बुरा लगता है तो छोड़ देना, मैं आपको बताना चाहता हूं कि गलत करके देखो बुरा नहीं लगता है, बल्कि गलत कार्य आनंद देते हैं, और इस कारण लोग गलत कामों में और ज्यादा शुरू शुरू में हो सकता है डर डरते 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 गलत काम को करें, लेकिन एक बार फंसने के बाद हिम्मत के साथ उसको धड़ल्ले से करते हैं, इसलिए कि गलत काम आनंददायक होता है। ये एक बात में नहीं, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि जीवन में एक बात में नहीं, जीवन में जिस जिस एरिया में पापी लोग हमको फुसलाते हैं, उसमें से हर कार्य हमको आनंद देता है। मनुष्य, हमको से मेरा मतलब मनुष्य को आनंद, इसीलिए तो वो लोग करते हैं। पहली बार जो स्मोक करता है उसको बहुत कड़वा लगता है, खांसता है, सब कुछ करता है। फिर वो क्यों स्मोक करता है? इसलिए कि एक बार आदत पड़ जाती है तो उसको आनंद मिलता है। शराब पहले उसको कड़वा लगता है, लेकिन बाद में उसको आनंद मिलता है। तो चाहे स्मोकिंग हो, शराब हो, घूस लेना हो, या कोई भी अनैतिक कार्य हो, शुरू शुरू में आपको थोड़ी सी दुविधा होती है, लेकिन जब पापी लोग आपको फुसला लेते हैं और एक बार आप उसमें फंस जाते हैं तो वो आपको आनंद देता है। ये एक बहुत ही खतरनाक बात है, बहुत ही खतरनाक बात। इसलिए प्रिय भाइयों और बहनों, अपने बच्चों को ये बातें क्रमबद्ध तरीके से सिखाएं, लेकिन सिखाने से पहले ये बातें आपको सीखनी पड़ेंगी। और आप सीखना चाहते हैं तो प्रभु का वचन इन विषयों के बारे में जो कुछ बोलता है वो आपको सीखना पड़ेगा। आप शायद कहेंगे कि आ, ब्रदर या शास्त्री अंकल, इन विषयों के ऊपर तो कोई बोलता नहीं। ठीक है, कोई नहीं बोलता, मान के चले कि कोई नहीं बोलता, लेकिन हमारी आंखें फूट गई हैं क्या जो हम बाइबल नहीं पढ़ते? बाइबल में ये सारी बातें स्पष्टतया बताई गई हैं।
मान के चलिए कि कोई इन बातों के ऊपर क्लास नहीं लेता है, तो अभी प्रभु का वचन तो वहाँ है, प्रभु के वचन से हम पढ़ सकते हैं। इन विषयों के ऊपर क्लास लेने में कई प्रचारों के सामने काफी व्यावहारिक कठिनाई है। इन विषयों के ऊपर सोच समझ के क्लास लेने के लिए काफी मेहनत लगती है, इसलिए कई लोग अवॉइड करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। उसके अलावा भी और बहुत सारे व्यावहारिक कारण हैं, लेकिन कोई इन विषयों को नहीं सिखाता, ये पर्याप्त बहाना नहीं है। इसलिए कि परमेश्वर ने हम में से हर व्यक्ति की मातृभाषा में ये दे रखा है। और मातृभाषा में जब हम पढ़ते हैं, हे मेरे पुत्र यदि पापी तुमको फुसलाएँ, तो हर माँ और बाप को ये समझ लेना चाहिए कि उनके बच्चों को दुनिया के लोग फुसलाने की कोशिश करेंगे, तभी तो प्रभु का वचन कहता है कि फुसलाएँ। उनको यह बात समझ लेनी चाहिए कि फुसलाए शब्द का मतलब यह है कि बड़ी चालाकी से उनको पाप में धकेल दिया जाएगा। इसके साथ एक चीज और मैं बताना चाहता हूं, फुसलाने के हजार तरीके हैं। जिस तरह से उस लड़की से जाके उस लड़के ने कहा कि मैं बड़ा अकेला हूं, उस लड़की को दया आ गई। उस मूर्ख को यह नहीं मालूम था कि ये लड़का जो है उसकी नजर उसकी प्रॉपर्टी पे है, और उस डबल मूर्ख को इतनी भी अकल नहीं आई कि जाके अपनी माँ या अपने बाप से बोल दे कि वो जो पड़ोस में जो लड़का है वो आज ग्राउंड में मुझे मिला था और वो मुझसे दोस्ती करना चाहता है। जानते हैं क्यों? इसलिए कि यदि वो जाकर अपनी माँ से अपने बाप से बोल दे कि पड़ोस का वो लड़का मुझसे बात करने के लिए आज आया था, तो पहले तो उस लड़की को डांटेंगे, उसके बाद उसको उधर ग्राउंड में जाके साइकिल की प्रैक्टिस बंद कर देंगे। उसकी सुरक्षा करने के बदले, उस लड़की की सुरक्षा करने के बदले सारी डांट फटकार उस लड़की को मिलेगी और वो जो प्रैक्टिस कर रही थी वो भी बंद हो जाएगा। आज हिंदुस्तानी परिवारों में ज्यादातर माँ बाप ऐसे हैं कि बच्चे पैदा कर दिए, लेकिन उनके बच्चों में और कुतिया के पिल्ले में कोई अंतर नहीं है। बस पैदा कर दिए, उसके बाद वो अपने रास्ते पे, ये अपने रास्ते पे। हाँ, बीच बीच में कुतिया दूध दे देती है, उस प्रकार माँ बाप खाना दे देते हैं, एजुकेशन के लिए भेज देते हैं। बच्चों के लिए खाना, एजुकेशन सबसे महत्वपूर्ण नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि माँ बाप के साथ उनका अभिन्न संबंध हो, और माँ बाप के साथ अभिन्न संबंध तभी होगा जब माँ बाप बच्चों के साथ खुले हों। और माँ बाप बच्चों के साथ खुले तब होंगे जब माँ बाप खुद इस बात को समझें कि बच्चों के साथ खुलने का मतलब क्या है। दूसरी बात, बच्चों से हर विषय के ऊपर खुलकर बातचीत करने के लिए बच्चों को जो वोकैबुलरी चाहिए, जो भाषा चाहिए, उसमें ट्रेनिंग दें। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज मसीही परिवारों में हमारे बच्चों को संसार चोरी करके ले जा रहा है। प्रिय भाई और बहनों, तमाम तरह के साइबर क्राइम में हमारे भाई बहन फंस रहे हैं। इन सब का मुख्य कारण यह है कि हम लोग दोबारा नहीं सोचते। बस किसी ने फोन किया, हाँ जरूरी होगा, कोई जरूरतमंद होगा। अरे अनजान व्यक्ति क्या जरूरतमंद होगा? सौ में से एक भी नहीं होता है ज्यादातर। और अब तो इन फोन्स की, ये भी मैं बता दूं, अब इस तरह के फोन्स की संख्या बढ़ती जाएगी, क्योंकि करोड़ों फोन नंबर दो हजार से लेकर दस हजार रुपए में भेजे बेचे जा रहे हैं। मेरे पास भी हफ्ते में एक ऑफर आ जाता है, दस करोड़ फोन नंबर, दस हजार रुपए। दस हजार रुपया उनके लिए एक इन्वेस्टमेंट है। एक एक करके बुलाते रहते हैं और जो फंस जाए, दस हजार तो पहले कस्टमर से ही निकल आएगा, पहली लूट में ही पैसा आ जाएगा। इन बातों में ना फंसे। लड़के लड़कियां जो बच्चे सुन रहे हैं उनको मैं याद दिलाना चाहता हूं, बेटा बिटिया, ये सब एक बहुत बड़ा धोखा है, इसमें मत फंसना, बिल्कुल मत फंसना। अपने माँ बाप को बताना, यदि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे साथ सही व्यवहार नहीं करते तो या तो किसी अंकल या आंटी या कजिन जो तुम्हारा रहस्य रहस्य रखेंगे, ऐसे व्यक्ति से एडवाइस लो। और इस तरह से भी कोई व्यक्ति तुम्हारी जान पहचान में नहीं है तो मेरा मोबाइल नंबर शास्त्री जगवीर ने कमेंट बॉक्स में डाल दिया है, उसको देख लेना। नंबर मैं मुंह जबानी भी बोल देता हूँ, नोट कर लेना। मेरा नंबर है triple nine five one nine eight six nine zero, triple nine five one nine eight six nine zero. मुझसे संपर्क कीजिए, फोन ना करें, फोन करने की कोशिश ना करें। ऑडियो भेज सकते हैं, टेक्स्ट भेज सकते हैं, फोन ना करें। मेरे पास समय जब होगा तब मैं आपके प्रश्न का जवाब दूंगा। लेकिन सबसे अच्छा ये होगा कि आप अपने ही आसपास के जो लोग आपको एडवाइस दे सकते हैं उनसे संपर्क करें, वो आपका मार्ग निर्देशन करेंगे। लेकिन नहीं हुआ तो मैं मार्ग निर्देशन करूंगा। आ, मध्य प्रदेश में चंबल इलाके में खासकर जब शिवपुरी इलाके वगैरह में जाते हैं, मेरे बचपन में एक बोर्ड हर जगह लिखा रहता था। उस बोर्ड पे स्टेटमेंट था, कभी नहीं से देर भली। पता नहीं अब वो है या नहीं, लेकिन ग्वालियर से शिवपुरी, शिवपुरी से गुना के रास्ते पर आ, किसी जमाने में लिखा रहता था, कभी नहीं से देर भली। इसका क्या मतलब है? जल्दबाजी में गाड़ी चला के एक्सीडेंट हो जाएगा, तुम अपने लक्ष्य पर कभी नहीं पहुँच पाओगे। इसलिए सावधानी से चलाओ, देर हो जाए कोई बात नहीं है, लेकिन पहुंचोगे। और मेरे प्रिय बच्चों, मैं यह तुमको फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि मुसीबत की तुलना में अपना जीवन भला, अनावश्यक दोस्ती वगैरह में मत पड़ना। इन बातों को समझने के लिए प्रभु हमारी मदद करे। पिछले कई हफ्तों से हम बच्चों के ऊपर फोकस कर रहे थे। बच्चों के बारे में अभी सैकड़ों बातें प्रभु के वचन में कही गई हैं, लेकिन बड़ों के बारे में भी दो चार शब्द बोलना जरूरी है। इसलिए आने वाले हफ्तों में हम विषय थोड़ा सा बदल कर माँ बाप के बारे में बोलेंगे, उसके बाद फिर बच्चों पर वापस आएँगे यदि प्रभु ने बल और शक्ति दी तो। मेरे लिए प्रार्थना करते रहें। आज प्रभु ने इस तरह से जो अवसर दिया उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।